मुद्धिश नियुक नियुक्ते लिखे देजेर पोडिश पूरुश, जनाब मुछम्मद दामान ने नों को मस्रूफ रखते हैं लेकिन सर्दी के मौसम में जब कि सर्दी जो हो शिद्द की होती है तो ऐसे मौसम में किसी इवन्ट का और्गनाईज करना ये पहली बार है कि पुंच के अंदर खिद्मत फॉर्डेशन की जानिब से विंटर किरकट कप का एहतमाम किया गया है उनके चेर्मेन सेद इमरान शाह यहां पर मौजूद है जिन्होंने जनाफ जफर शाह साब जो हमारे जिस्टर किरकट एसोसेशन के प्रेजिडेट है उनके इश्टराक से ये आज विंटर किरकट कप जो है उसकी शुरुआत होने जा रही है जरूरी मीटिंग में जाना था इसकी साब को वहां से लोड़ते ही आप यहां पर तश्रीफ लाए हैं मेरी गुज़र से साब की अगवानी उन्हें ये बुके पेश करके सर एक मिन्ट सामेट वाक्सा बांडे और चेर्मन खिद्मत जिस्ट यूसर से स्पोर्टस ऑफिसर पुछ की टीम इनके मास्टर्स टीचर्स और लेक्चरर्स जो है कप का इhtमाम किया गया है जिसमें चाह साथ और इमरान सेद इमरान और इंजिर सलीम बांडे साथ अब मैं मैडल और शाना बशाना इंतजामिया के साथ पुलीस प्रेजिडेंट किर्कट असोसेशन जो बुल्तिक होकर किया है इस प्रेते हैं खुद नहीं लड़ते कभी भी बड़ी प्यारी शेकितिर के मालिक हैं हमारे दोस्त नाफ साथ इस और इस और इस जिड़े रहे बहुत और बाकी जितने भी यहां मौज़िस शक्सियात व्याइपी स्टेंड में बैठी हैं मैं उन सब का खिदमत फांडेशन की जानिब से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि वो अपना कीमती समय निकाल कर यहां प्लेयर्स की होसला अफजाई के लिए ग्राउंड में त अच्छा प्लैटफार्म जो है वो हम हर ताइम जो है वो यहां यूद के लिए मौहिया करते हैं तो उसी कड़ी को लेके यूद की डिमांड पे एक और तोरना मिंड जो है वो विंटर कप जो है वो यहां पे हम शुरू करने जा रहे हैं और यहां पर अपनी खेल साहितों का मजारा करने के लिए और उमीर है कि भूट से खिलाडी के हुए निकल करके आएंगे इस टूर्णामेंट के बाद वैसे वी नवाज रासर इस वक्ति और वज़ाकार्शन भी अज़ाएंगे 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 अज़ाएं तो से पारो देकशर के रहाएंगे अज़ाएंगे अज़ाएंगे विपात्तक तर्न गरता इनसे ज़ाएंगे घृज था अज़ाउन दसेने हैंगे थीक यहGu शेहरी जिसमें हमारे ताज साहब, सर्मान साहब रिदा करूंगा खिद्मत फांडेशन का, इमरान साहब का, सलीम बांडे साहब का और तमाम लोगों का जिन्हों ने आज ये क्रिकेट टूर्नमेंट की जो इनाउगरेशन सेरमनी में मुझे इन्वाइट किया, पुंच की रवायत जो है वो तो हर एक चीज यहां की नायाब है, चाहे वो कल्चिरल एक्टिविटी हो, स्टडीज में, एकाडेमिक्स में हमारी चीप्मेंट हो, और स्पोर्ट से एक ऐसी चीज है जहां पे हमारा पर्चम जो है वो पुरी यूटी में, पुरे देश में जो जिस संजीत की के साथ स्पोर्ट एक्टिविटी करवाते हैं, एक के बाद एक एक्टिविटी जो है वो यहां चलती रहती है, पिछली दिनों कोबिट का जब दोर चला तो हमें भी थोड़ी सी परशाने होने लगी कि कोई इनाउग्रेशन नहीं हो रही, किसी फंक्शन में हमें इन्वाइट नहीं हो रहा, तो यहां रह करके अगर आप एक हफते में अगर एक आदा फंक्शन नहीं है टेंड करो तो फड़ा सा खाली-खाली सा लगता है, बट उसके बाद जिस तरह से दोर शुरू हुआ, आप लोगों ने काफी टूर्नमेंट्स करवाए, चाहे वो टेबल टैनिज का हो, बैडमिंटन का हो, ताइकर बंडू का हो, हौकी का हो, किर्केट का हो, यह सब स्पोर्ट्स जो हैं वो नाकेबल हमें कंस्ट्रक्टेवली जोडते हैं, बलकि हमारे यूथ को एक अच्छी दिशा देते हैं, आज भी हम एक मीटिंग में गए थे, वहाँ जियो सी आये थे और हमारे डियाई साथ थे, उसमें ये चीज जिसका सो रही थी, जिसमें की हमारा जो यूथ है, वो अभी भी ड्रग्स के जाल में जो है, वो पस्ता जा रहा है, और उसकी वज़ेए से हो सकता है, वो कहीं ड्रग्स के साथ-साथ कहीं ओर नेशनल लेवल की रहती है तो स्पोर्ट से एक ऐसी एक्टिविटी है जिससे हम लोग जुड़े रहते हैं हमारा शारीरिक और मांसिक दोनों जो है वो विकास होता है और मैं आपको शुब कामना ही देता हूं कि आप लोगों ने इस तरह का अच्छा एक टूर्नमेंट जो है करेंगे क्लब हैं खित्मत फांडेशन की जानिब से उन्हें यह यूनिफॉर्म दी गई है तो यह बहुत अच्छी पेश्रफ्त इनकी खेलाडियों की होसला अफजाई के लिए खेल को बढ़ावा देने के लिए सेलेक्शन हुआ है और यह बड़ी बात है और वह इसी ग् सफर्शाव का पह दिल से मश्कूर हूं और मवार्ग बात देता हूं कि पहली बार यहां पर इंटर कप होने जा रहा है किर्कट का तो जिसमें जैसे इंगांच साथ बता रहे थे के 48 टीम इसमें पाडिस्पेट कर लिए बड़ी पुशी का मकाम है और सबसे बड़ी बात ह कि यहां पर स्पोर्श का इतना पुंच में कल्चर है कि आए दिन यहां कोई गेम चलती रहती है इंडूर हो यहां उडूर हो उससे ही है कि हमारा जो पुंच का यूथ है वह एक एंगेज रहता है स्पोर्ट में और वह एंटी नेस्मिलिया एंटी सोशल अक्तिविटी से पर उनको दूर रखने का यह बहुत बड़ा एक जरहिया है तो मैं अपनी तरफ से एक बार पिर इन और्गनाईजेस को मबार्ग बात देता हूं कि जो यह टूर्नामेंट को और्गनाइज कर ले हो अपनी तरफ से दूआ गो हूं कि यह टूर्नामेंट अच्छी तरह यह के लिए उनकों में यह बोलूंगा कि स्पोर्ट्समें स्पिट के साथ के लिए हाद जीत तो कोई माना नहीं रखती गेम को स्पिट्स से कहलना वही एक बुद्ध कड़ी बात है तो आखर में मैं अपने अपनी एंजी और अपनी एस्टोशन के तरुब से खिदम्स पॉर्ड